जब आप हर अवामी लीडर को इबरत का निशाना बनाने लगते हैं तो फिर बजा तौर पर अवाम को शिकायतें पैदा होंगी, फिर सवाल होंगे और सवाल पूछे जाएंगे। इन सवालों का जवाब ये नहीं कि नाम क्यों लेते हो। मैं अगर आपसे पूछूं, जब एक जर्नैल एक जज के घर जाता है कि Nawaz Sharif और मरियम नवाज को नहीं छोड़ना, और ये बात मंजर आम पर आती है, तो उस जर्नैल के खिलाफ क्या एक्शन लिया जाता है? उसको तो उल्टा तरक्की दे दी जाती है। आपने उन अफसरों के खिलाफ क्या कार्रवाई की जिन्होंने आपके बकौल जज्बात में आकर आई जी सिंध को अगवा किया? कहते हैं जज्बात में आकर आई जी को अगवा किया। वाह, क्या वो मरियम Nawaz Sharif के होटल का दरवाजा तोड़कर अंदर दाखिल नहीं हुए? क्या ऐसे वाकयात से फौज की इज्जत में इजाफा हुआ? क्या इससे फौज का वकार बुलंद हुआ? फौज का मर्तबा बुलंद हुआ? भाई, मैं नाम इसलिए लेता हूं कि इल्जाम पूरी फौज पर ना लगे, इल्जाम मेरी पाक फौज पर ना लगे, उन प्यारे मुजाहिदों और जानबाजों पर ना लगे जो इस खेल से सैकड़ों मील दूर अपने मोर्चों में डटे हुए हैं और वतन के दिफा के लिए कुर्बानियां दे रहे हैं। उन्हें क्या खबर कि एक जर्नैल ने जज को क्या कहा, उन्हें क्या खबर कि वतन के दिफा पर तवानाइयां सर्फ करने की बजाय वो जजों और सियासतदानों के खिलाफ साजिशें करने पर अपनी तवानाइयां खर्च कर रहे हैं। उन्हें क्या खबर, वो तो बेकसूर हैं।
उनको तो मालूम ही नहीं है। यही वो डिक्टेटर, मेरे भाइयों, लाहौर के वासियों, यही है वो डिक्टेटर और सियासी खेल खेलने वाले जो बाकी फौज की वर्दी को दागदार करते हैं। ये हैं वो लोग, ये हैं वो चेहरे। <clears throat> मेरे दोस्तों, भाइयों, बहनों, आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बयानियों को, यानी वोट को इज्जत दो को पूरे पाकिस्तान की कुव्वत अल्हम्दुलिल्लाह और ताकत हासिल हो गई है। आपके कामयाब जलसों ने और जज्बों ने वाज़े पैगाम दिया है कि अब इस जाली सेटअप का जारी रहना मुल्क की सलामती को खतरे में डाल सकता है। ये खेल अब खत्म हो जाना चाहिए। एटमी कुव्वत होने के बावजूद पाकिस्तान खित्ते में तमाम ममालिक से आज पीछे रह गया है। कितने दुख की बात है। ये जाली सेटअप जारी रहा तो इतना नुकसान होगा जिसकी तलाफी किसी के बस में नहीं रहेगी। ये मैं बता देना चाहता हूं लाहौर वालों, अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी जदोजहद एक नए फैसला कुन मरहले में दाखिल हो रही है। आप इस नए मरहले के लिए घरों से निकल पड़े, फिर न कहना कि हमें पता नहीं चला, फिर न कहना कि हमें इल्म नहीं हुआ। मैं खास तौर पर नौजवानों से कहूंगा कि वो पाकिस्तान को बचाने के लिए आज उसी जज्बे के साथ उठ खड़े हों जिस जज्बे के साथ आपके बुजुर्ग अपनी जवानी के दिनों में पाकिस्तान बनाने के लिए निकले थे। अब हम इस जाली सेटअप का हिस्सा नहीं बन सकते। अब यहां बैठना कौम से ज्यादती और नाइंसाफी है।
इस निज़ाम को बदले बगैर <clears throat> कोई चारा नहीं है। लाहौर वालों और पाकिस्तान वालों, गौर से मेरी बात सुन लो, इस निज़ाम को बदले बगैर अब कोई चारा नहीं। ये मुल्क मजीद गैर जमहूरी दखल और मुदाखलत की ताब नहीं ला सकता। और जो दखल अंदाजियां करते हैं, ख़ास तौर पे मैं उनके लिए ये बात कर रहा हूं, ये मुल्क अब इसका मुतहम्मल नहीं हो सकता। ये मुल्क जैम हो चुका है, बिल्कुल जैम हो चुका है, और इस निज़ाम को बदले बगैर अब आप आगे नहीं बढ़ सकते। ये जो हाईजैक जमहूरियत <clears throat> जिसको अगवा किया इन लोगों ने, इसमें आपका और आपके बच्चों का कोई मुस्तकबिल नहीं, बिल्कुल नहीं है। इस बात को जितनी जल्दी समझ लिया जाए उतना ही बेहतर है। लिहाजा आज हमें ऐसा निज़ाम चाहिए जिसमें रियासत के ऊपर कोई रियासत ना हो। याद रखें, मेरी बात गौर से सुने, कोई फौज अपनी कौम से नहीं लड़ सकती। आज जब आप अपनी आज़ादी मनवा रहे हैं अपने जोरे बाजू से और अपने हकूक हासिल करने पर जोर दे रहे हैं, बेकार जाली मुकदमात दर्ज करने के सिवा ये आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। इनसे मत खौफ खाएं, क्योंकि ये खुद आपसे खौफजदा है। इनको बताएं कौम के हकूक सल्ब करने का क्या नतीजा होता है। अपनी खुद मुख्तारी हासिल करें भाइयों, अपने वोट की इज्जत हासिल करें। ये आपको लेनी पड़ेगी, हासिल करनी पड़ेगी। क्या हम अंग्रेजों से आजादी हासिल करने के बाद चंद जर्नैलों के गुलाम बन जाएं? पूछो ये सवाल अपने आप से, क्या इस तरह की गुलामी आपको कबूल है?
एक आज़ादी उन्नीस सौ सैंतालीस में हमने हासिल की थी, एक आज़ादी आज हासिल करने का दिन आ चुका है। आज इस सिलेक्टेड सेटअप का ये ड्रामा अपने मंतकी अंजाम को पहुंचना चाहिए। मुस्लिम लीग नून के अरकान कौमी और सूबाई असम्बली ने अज खुद हमें इस्तीफ़े देने शुरू कर दिए हैं। मैं अपने उन साथियों पर फ़ख्र करता हूं जो चट्टान की तरह अल्लाह के फजल करम से हमारे साथ खड़े हैं और मनफी हथकंडों की भरमार के बावजूद कोई कमजोरी नहीं दिखा रहे। जब भी पी डी एम इन इस्तीफ़ों को पेश करने की हदायत देगी, जब भी मौलाना फजलुर रहमान साहब ये हदायत देंगे, हम इंशाअल्लाह उस पर अमल करेंगे। मैं अपने भाइयों और बहनों, बिलखसूस नौजवानों से सवाल करता हूँ। यहाँ मिंटो पार्क, ये मिंटो पार्क था, इसका नाम मिंटो पार्क था। उन्नीस सौ चालीस में खड़े होकर पाकिस्तान हासिल करने का अज़्म करने वाले अपने बुजुर्गों की रवायत को आप जिंदा करेंगे? क्या अपने वतन को इन जंजीरों से आज़ाद कराने का अज़्म करेंगे? क्या इस नाकाम निज़ाम से नजात हासिल करने का अज़्म करेंगे? क्या वोट को इज्जत दिलवाने का अज़्म करेंगे? अगर आपने साथ दिया तो Nawaz Sharif की ये बात नोट कर लें, इंशाअल्लाह कामयाबी आपके कदम चूमेगी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला आपका हामी व नासिर हो। पाकिस्तान पाइंदाबाद।